नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, सुबह बिना जोर लगाए पेट साफ करने का अद्भुत उपाय, पता भी नहीं चलेगा कि पेट साफ हो गया। ज़रूर अपनाएं और अगर आपको अच्छा लगे तो शेयर भी करें। हम आपको पेट साफ करने या कब्ज के बारे में बताएंगे। आजकल बिना कुछ खाए पिए ही पेट में गैस बन जाती है और पेट फूल के मोटा हो जाता है, जिसके कारण खट्टी खट्टी डकारें भी आने लगती हैं और गले में जलन भी होने लगती है। अगर आप भी इस समस्या से परेशान हैं तो हम आपको बता रहे हैं कुछ एक घरेलू उपाय जिनकी मदद से आप अपनी समस्या का निदान कर सकते हैं। कब्ज यूँ तो छोटी समस्या लगती है और इस कारण लोग इसे काफ़ी नज़रअंदाज भी करते हैं, लेकिन इसे छोटी समस्या समझना सेहत के साथ खिलवाड़ करना है। आप पेट से जुड़ी इस समस्या को ज़्यादा समय तक नज़रअंदाज करते हैं तो यह सेहत के लिए घातक साबित हो सकती है। कब्ज के कारण, जो कि पेट से संबंधित है, इससे प्रभावित होने वाले लगभग बहत्तर रोगों को आपके लिए बिना बुलाए मेहमान बन सकते हैं। समय रहते जाग जाएं और कब्ज को हम जो उपाय बता रहे हैं इसके द्वारा दूर भगाएं। देश के लगभग 20 फीसदी लोग कब्ज से त्रस्त हैं। इनमें से 14 परसेंट वो लोग हैं जो शहरों में रहते हैं। शहर का रहन सहन, कुछ भी खा लेने की आदत और मजबूरी, घटते शारीरिक श्रम इत्यादि ने कब्ज को इनके जीवन का महत्वपूर्ण हिस्सा बना दिया है। आइए कब्ज को थोड़ा करीब से समझते हैं और जानते हैं, क्योंकि जब पेट ठीक रहेगा तभी जीवन की गाड़ी भी ठीक चलेगी। ये उपाय इतने कारगर हैं कि इनसे आप बिना जोर लगाए अपना पेट साफ कर सकते हैं। सबसे पहले तो अंजीर को आप रात भर पानी में डाल करके छोड़ दीजिए। इसके बाद सुबह उठकर फल को खाने से कब्ज की शिकायत समाप्त हो जाती है। इसके अलावा मुनक्का में कब्ज नष्ट करने के तत्व मौजूद होते हैं। छः से सात मुनक्का रोज रात को सोने से पहले खाने से कब्ज समाप्त होती है। त्रिफला, जी हाँ, सोने से पहले एक चम्मच त्रिफला गर्म पानी के साथ लें। त्रिफला हरड़, बहेड़ा और आंवले से बना होता है। ये तीनों पेट के लिए लाभकारी है। त्रिफला रात में अपना काम शुरू कर देता है। केसर और घी, आधा ग्राम केसर को घी में पीसकर खाने से एक साल पुरानी कब्ज दूर होती है। लहसुन, लहसुन काफ़ी लोगों को ये नहीं पता होता है कि लहसुन पेट के लिए कितना फ़ायदेमंद होता है। असल में लहसुन एंटीबायोटिक होता है जो हमारे कठोर मल को मुलायम बनाता है, जिससे मल आपके आंतों में आसानी से गुजरता है और पेट आसानी से साफ हो जाता है। लहसुन को हम कच्चा या पकाकर दोनों तरह से खा सकते हैं। दोनों तरीके से यह फ़ायदेमंद होगा, पर हम आपको यही सलाह देंगे कि इसे कच्चा ही खाएं, क्योंकि पकाने पर कुछ फ़ायदेमंद गुण ख़त्म हो जाते हैं। इसके अलावा दूध, गर्म दूध से पेट साफ कैसे करें? अगर आप चाहते हैं कि आपको घंटों टॉयलेट में न बिताना पड़े तो दूध इसमें आपकी मदद कर सकता है। रात को सोने से पहले गर्म दूध पीने से अगले दिन पेट साफ होने में मदद मिलती है। दूध में थोड़ी चीनी मिलाकर सोने से पहले पीना शुरू कर दें। बेकिंग सोडा भी इसका एक महत्वपूर्ण उपाय है। बेकिंग सोडा कुछ लोगों को पेट साफ न होने की वजह से भारीपन और दबाव महसूस होता है। इसके साथ पेट में दर्द भी हो सकता है। ऐसे हालातों से निपटने के लिए बेकिंग सोडा काम में आता है। एक कप गर्म पानी में एक चम्मच बेकिंग सोडा पाउडर को मिलाइए और तुरंत पी लें। जितना जल्दी आप इसे ख़त्म करेंगे उतना ही आराम मिलेगा आपको। तो दोस्तों, ये वो जानकारियाँ थीं जिनके सहारे आप अपने पेट के कब्ज को दूर भगा सकते हैं और कब्ज दूर रहेगी तो आप अनेकों बीमारियों से यूं ही बचे रहेंगे। ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।